नमस्कार भाई बहनों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी जिंदगी में। तो आज फिर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में कितना बढ़िया स्वस्थ फल का ये फल है। तो आप ये देख लीजिए और पहचान लीजिए आप, और ये बहुत बढ़िया है। तो मैं आपको बताऊंगा कि ये काहे की फली है और ये बहुत ही ताकतवर फली है, बहुत ही ताकतवर। तो आपको जो है इसके फायदे बताऊंगा कि इसके फायदे कौन कौन से हैं और ये कौन से मर्ज में आपके काम आती है और हम अपने ताकत के लिए इसका कैसे सेवन कर सकते हैं और कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं ये पूरा एक एक करके आपको बताऊंगा। बस ये है कि वीडियो के अंत तक बने रहें, वीडियो अंत तक देखें, तब समझ में आएगा कि इसका प्रयोग कैसे करना है, क्योंकि आप प्रयोग सही करते नहीं और फिर ये होता है कि जड़ी काम करती नहीं। तो ऐसा नहीं, जड़ी काम करती है अगर सही तरीके से प्रयोग किया जाए। तो आप इसका प्रयोग करें और जो है देखें। तो, तो आपको अगर किसी भी प्रकार की कमजोरी है, आपको कोई भी कमजोरी है, अपने आप कुदरती कमजोरी हो गई हो, तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। और मैं अभी आपको बताऊंगा कि इसके बीज निकालना है और बीज निकालने के बाद आपको इस्तेमाल कैसे करना है, इस्तेमाल कैसे करना है। तो सबसे पहले इसके बीजों को शुद्ध करना है। तो आप ये देख लीजिए, इसके इस प्रकार से बीज होते हैं। ये ये काले कलर में आता है बीज, इसका काला होता है। इसके अंदर से बीज निकालेंगे तो काला बीज निकलेगा और एक सफेद भी होता है। तो आपको ज्यादातर ताकत बढ़ाने के लिए काले का इस्तेमाल करना है और सफेद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। काला जो अगर नहीं मिलता है तो आप सफेद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आयुर्वेदिक जड़ी बूटी की दुकानों में मिल जाया करता है। ये ताकत के लिए आपको पहले शुद्ध करना है इसको। तो शुद्ध करने के लिए क्या करना है, अगर आपको मिल जाता है तो आप इसको घर में अपना निकाल लीजिए। अगर नहीं मिलता है तो पंसारी के यहाँ से अगर ये बीज लाते हैं, आप डायरेक्ट बीज लाइए और इसके बाद दूध में इसको भिगा दीजिए। 24 घंटे इसके बीज के दूध में भिगा के रखना है। इसके बाद दूसरे दिन इसके छिलके को निकाल लेना है। दूध से निकालें और इसको धोने के बाद छिलका निकाल लें। और छिलका जब निकालेंगे तो इसके अंदर से सफेद गिरी निकलेगी, सफेद गिरी निकलेगी, उसका इस्तेमाल करना है। और इसका जो दूध निकला हुआ है भाई बहन, इसका जो दूध निकला निकला हुआ है तो आप उसको किसी मिट्टी के जगह को खोद करके मिट्टी में इसको गाड़ दीजिए, क्योंकि इसका जो दूध होगा वो जहरीला होगा। इसके अंदर जो पॉइजन होते हैं, जहरीले टाइप के या दूषित पदार्थ होते हैं, वो सब दूध में निकल जाते हैं। तो आपको दूध को इसको इस्तेमाल नहीं करना है, तो आपको मिट्टी में उसको दबा देना है।
इसके बाद आपको क्या करना है, आप इसके पाउडर के रूप में भी ले सकते हैं, इसके चूर्ण के रूप में, कैप्सूल, टेबलेट, और इसके कौच का पाक भी बना सकते हैं, पाक भी बना सकते हैं। और इसको दूध के साथ, दूध के साथ इसके बीज को, सफेद वाले बीज को जो इसके अंदर निकलेगा, खाने लायक जब बनेगा, ध्यान रखिएगा, इसको ना भूल जाइएगा। ये बीज ना आप जो है इस्तेमाल करिएगा खाने में। आप इसके अंदर का जो सफेद बीज पहले दूध में इसको भिगा करके शुद्ध कर लेना, इसके बाद उसको जो है आप काढ़ा बना करके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर कहीं आपके बदन में दर्द हो रहा है तो आप इसका लेप बना करके भी आप वहां चढ़ा सकते हैं, तो आपका देखेंगे कि दर्द भी दूर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये कौच का बीज है। अच्छा, कौच अब इसको खाएं कैसे? इसको खाने के लिए है आपको अश्वगंधा का बीजा है, अश्वगंधा का पाउडर ले लीजिए, अश्वगंध का पाउडर ले लीजिए, सफेद मुसली ले लीजिए और इसका सतावर ले लीजिए और इसके गोखरू के बीज, सतावर हो गई, गोखरू हो गई, आप 50-50 ग्राम चारों को ले लीजिए, सतावर, गोखरू और ये कौच का बीज और सफेद मुसली, चारों को ले लीजिए 50-50 ग्राम। इसके बाद आपको क्या करना है कि सुबह भी ले सकते हैं खाली पेट, दूध के साथ लेना है, बगैर दूध के नहीं लेना, क्योंकि ये गर्म तासीर का होता है, तो आपको दूध के साथ इस्तेमाल करना है। और शाम को खाना खाने के बाद आधा चम्मच या 2 ग्राम या 3 ग्राम आप जो है इसको दूध, गुनगुने दूध के साथ, गाय का दूध हो या बकरी का दूध हो, भैंस का दूध अगर है तो आप उसमें आधा पानी मिलाइए और आधा दूध रखिए, तो आप इसका सेवन करें। देखें 7 दिन के अंदर, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, महिला हो या पुरुष, दोनों में से कोई हो, तो उसको देखो कितना बढ़िया आराम लगता है। सातवें दिन, सातवें दिन आपको जो है इसका आराम लग जाएगा। इसको कौच, काऊ हेज, कांच, कौच बीज, कवच बीज, कांच बीज भी कहते हैं, कवच बीज भी कहते हैं, कैच भी कहते हैं, कच्छू भी कहते हैं, केवाच भी कहते हैं। ये दो प्रकार का होता है। एक ये काले वाला, ये, ये काला होता है, ये काला है, और एक सफेद होता है, एक सफेद होता है। ये प्राय जो है आपको ये जो ब्लाइते बबूल, ब्लाइती बबूल होता है, ब्लाइती बबूल है, जंगली में ब्लाइती बबूल है, नीम है, और जो फालतू के पेड़ होता है तो उनमें ये चढ़ जाया करता है बेल के रूप में। ये देखिए आप, ये पड़ा हुआ है महाराज जी, थोड़ा सा ये, ये देख लीजिए, ये पूरा ये ये फंसा हुआ देख लीजिए। अब इसको तोड़ा जाता है तो ये इस प्रकार से है। तो आप इसका केवांच के बीज का इस्तेमाल करें, सेवन करें। और अगर इसके फायदे हैं तो नुकसान भी हैं, ये भी ध्यान रखिएगा बच्चे। तो आपको क्या करना है कि नुकसान ये है कि अगर बच्चे हैं तो इसको बच्चों को ना दें। बगैर 25-30 साल के ऊपर के बच्चे को इसको केवांच के बीज को नहीं दिया जाता है, तो इसलिए बगैर शादी वाले बच्चों को ना दें। अगर किसी को किडनी में दिक्कत है, हार्ट, ग्लोकोमा, तो उसमें इसका इस्तेमाल से बचें। और अगर आप ज्यादा खा लेते हैं तो मतली, उल्टी, अनिंद्रा, सिरदर्द ऐसा हो सकता है। इसको कम ले, कम ले, नुकसान नहीं करेगा, पर इसको थोड़ा कम कर दीजिए तो आपको फिर दिक्कत नहीं होगी। और खान पान में परहेज जरूर करें। खान पान में ताजा भोजन लें, आप ताजी सब्जी खाएं, पत्तेदार सब्जियां खाएं, ताजे फल खाएं। तो अगर इस प्रकार का सेवन करते हैं तो आपको जो है बहुत बढ़िया आराम लगेगा। और सुबह शाम मॉर्निंग वॉक करें, खूब खाएं और खूब घूमें और दौड़ें और मस्त रहें। महाराज जी कुछ बोलेंगे?
हाँ, ये देखिए केवांच की फली है, इसको तोड़ ले, तोड़ करके इसको बीज निकाल ले, जितना बीज हो इसका।
तोड़ के निकाल लीजिए, तोड़ के निकाल लीजिए। हार्ड होता है ये, थोड़ा थोड़ा मजबूत होता है, तो इसको जो है ये तो कूट करके निकाल सकते हैं आप।
ये देखो, ये देखो बीज निकला, ये, ये बीज निकला।
हाँ, बस ऐसे दिखा दीजिए, ऐसे दिखा दीजिए, ये ये
देखो इसको गाय के दूध में भिगो करके, इसको गाय के दूध में भिगो करके जब सुबह निकाले तो इसका छिकला निकाल दे।
ये
छिकला ये सफेद जो ये लगा है इसको निकाल दे। जो सफेद गिरी निकलती है उसको चाहे काढ़ा बना के पिए और चाहे घूटी बना के पिए, चाहे जैसे सेवन करे, कई प्रकार से सेवन किए जाते हैं। वैद्य जी ने तो बताया ना कि किस किस काम में आता है, किस काम में नहीं आते। बच्चे प्रयोग ना करें, जो तीस साल के ऊपर है वही प्रयोग करें, बच्चे बिल्कुल कतई न खाएं, बच्चों को नुकसानदायक है ये। जो तीस साल के ऊपर है वही प्रयोग करें। कई बीमारियों के काम आता है, जो वैद्य जी ने पूरी बीमारी बता दी है, मुझको क्या बताना है, वैद्य जी ने तो पूरा बता दिया है।
तो ऐसे इस्तेमाल करें। देखो भाई जी ने बताया, महाराज जी ने, कि बच्चे इसका इस्तेमाल ना करें क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, तो ये शादी के बाद ही इसका इस्तेमाल करना, शादी से पहले नहीं। और कोई भी जड़ी बूटी आप इस्तेमाल करते हो तो अपने नजदीकी वैद्य, डॉक्टर या जड़ी बूटियों का जो जानकार हो उससे सलाह लेकर के ही किसी जड़ी बूटी का इस्तेमाल करें तो आपको पूर्णतः लाभ मिलेगा, पूर्णतः लाभ मिलेगा। और खान पान का अपना परहेज करें, सुबह शाम थोड़ा जरूर मॉर्निंग वॉक करें, घूमें, थोड़ा खाना खाने के बाद शाम को घूमें, सुबह सुबह थोड़ा टहलें, तो आपका स्वास्थ्य बिल्कुल एकदम मस्त रहेगा और आप बिल्कुल बीमारी से दूर रहेंगे। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगर नए भाई बहन हैं बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे कि हर जड़ी बूटी वीडियो आने वाली सबसे पहले आपके लिए देखने को मिला करेगी। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, ओम ओम नमो नारायण।
ओम नमो नारायण।